आज हम शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर 106। ये आपकी इंग्लिश की worksheet है। पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, डेट डाल देंगे, क्लास डाल देंगे, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लेंगे। आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? Curlylocks and the three bears story, यानी आज हम लोग तीन भालुओं की कहानी पढ़ेंगे, पेज नंबर 96 पे जो है। ठीक है, अब यहाँ क्या लिखा है? गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन, यानी गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। I hope you are doing great, यानी मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे अच्छे काम कर रहे होंगे। You have ever seen a forest, क्या आपने कभी जंगल को देखा है? Today let's visit a forest with a girl named Curlylocks. ठीक है, आज हम लोग क्यूरीलॉक एक लड़की है उसके साथ जंगल का विजिट करेंगे। तो चलिए देखते हैं क्या मिलता है जंगल के विजिट में हमें। Hello friends, I am Curlylocks, यानी मैं जो हूँ मैं कर्ली लॉक हूँ। I have curly hair, मेरे बाल जो हैं वो घुंघराले हैं। कर्ली का मतलब क्या होता है? घुंघराले। जैसे किसी किसी के ऐसे ऐसे बाल होते हैं, किसी के बिल्कुल स्ट्रेट होते हैं, किसी के ऐसे कर्ली होते हैं। ठीक है, तो कहते हैं I have curly hair. One day I went into the forest near my house. एक दिन मैं अपने उस जंगल में गई जो मेरे घर के बराबर में है। I see a beautiful cottage, मैंने एक बहुत खूबसूरत सा कॉटेज देखा। I was very happy to see it, और मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गई उसको देख के। I went inside the cottage but nobody was there. मैं उस कॉटेज के अंदर गई। इनसाइड का मतलब क्या होता है? अंदर। और कॉटेज किसे कहा जाता है? घर टाइप का होता है, छोटा छोटा ना, मतलब बंगले से छोटा होता है, आप लोगों के घर से बड़ा होता है, उसको कॉटेज कहा जाता है। ठीक, तो कहते हैं मैं कॉटेज में गई लेकिन वहाँ पे कोई भी नहीं था। ठीक, तो अब ये क्या कहते हैं, चलिए अब देखते हैं। यहाँ लिखा है curly, Curlylocks hair has curly, what kind of your hair do you have, यानी कि अब ये बताइए आपके पास किस तरह के बाल हैं, मतलब उसके तो कर्ली हेयर्स हैं, अब आपके कैसे हैं। तो complete the face with given drawing, ये आपको जो फेस दिया गया है इस पर ड्राइंग बना के आपको कंप्लीट करना है। इसमें अपने बाल लगाने हैं, आँख बनानी है, नाक बनानी है और अपने होंठ बनाने हैं। ठीक है, तो अब देखिए आप इसमें अपनी ना आँखें बनाएंगे, आँखें बनाने के बाद यहाँ पे नाक भी बना लेंगे और उसके बाद यहाँ पे अपने होंठ बना लेंगे। ठीक है, बहुत बुरी ड्राइंग लग रही है मेरी क्योंकि मुझे ड्राइंग बनाना बिल्कुल नहीं आती। ठीक है, अब इसके बाद आपको अपने बाल बनाने के, आपके बाल कैसे हैं। हम्म, अब मैं कहती हूँ मेरे बाल तो बिल्कुल सिल्की स्ट्रेट और लॉन्ग है। ठीक है, तो मैं तो अपने बाल ऐसे सीधे सीधे बनाऊंगी। अब आप लोग देख लीजिए आपके बाल कैसे हैं। ठीक है, तो आप लोग इसकी ड्राइंग बना लेंगे। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ लिखा है let's try to make a sentence using the curly word. अब आपको कर्ल जो वर्ड है कर्ली, उससे कोई एक सेंटेंस बनाना है। तो चलिए काम करते हैं, हम लोग इससे एक सेंटेंस बनाते हैं।
इसका एक आपको सेंटेंस या दो सेंटेंस उन्होंने बताया नहीं था कितने बनाने, तो देखिए मैंने यहाँ दो सेंटेंस बना दिया, आप दोनों लिख सकते हैं, चाहे तो एक लिख लें। Some people have curly black hair to their beauty, यानी कुछ लोगों के जो काले घने बाल होते हैं वो उनकी खूबसूरती को दर्शाते हैं। और दूसरा मैंने लिखा curly black hair looks so beautiful, यानी घुंघराले काले बाल बहुत खूबसूरत लगते हैं। तो ये हो गया नंबर वन, ये हो गया नंबर टू, ठीक है। तो आप दोनों लिख सकते हैं, अगर चाहे तो एक भी लिख सकते हैं। चलिए आगे पढ़ते हैं अब हम लोग। तो यहाँ तीसरा क्वेश्चन लिखा हुआ है Curly Locks saw a cottage in the forest. Curly Locks ने एक कॉटेज को देखा था फॉर जंगल के अंदर। A cottage is small, cottage एक छोटा था, ठीक है, छोटा हाउस था। Do you think you live in that cottage, क्या तुम मतलब सोचते हो कि तुम इसके अंदर रहना चाहोगे या कौन रहता होगा इस कॉटेज में, बताओ ज़रा कि कौन रहता होगा। You how you how do you think lives in that cottage, यानी इसमें कौन रहता होगा। तो देखिए इसमें सबसे बड़ी बात तो यह है कि ये जंगल में रहता था तो फिलहाल तो उसमें कोई था ही नहीं, नो बडी आ जाएगा, है ना। लेकिन कभी कदार ये हो सकता है, आप यहाँ पे फिलहाल तो नो बडी लिख देंगे, नो बडी लीव्स, ठीक है, यानी कोई इसमें नहीं रह रहा था। हम्म? लेकिन क्योंकि खाली पड़ा है तो भाई जाहिर सी बात है कीड़े मकोड़े कोई ना कोई तो उसमें रह ही रहे होंगे, है ना, इंसेक्ट्स वगैरह। चलिए तो बस आप इसका आंसर लिख देंगे nobody, nobody lives, L I V E S, lives, ठीक है। उसके बाद लिखा है कर्ली से कर्ली लॉक से इनसाइड द कॉटेज, तो क्या आएगा नो बडी, ठीक है। तो आप इस पे नो बडी पे टिक कर देंगे कि उसने चेक करा था तो इनसाइड में यानी घर के अंदर कोई भी नहीं था। तो इस तरह से आपकी worksheet कंप्लीट होती है। आपके टीचर्स से कहा गया है वो आपको अच्छे से समझाएं। इसके अलावा आपके माता पिता को बताया गया है कि आज मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी का जन्मदिन है, ग्यारह नवंबर को उनका जन्मदिन मनाया जाता है। उनके जन्मदिन को हम लोग राष्ट्रीय दिवस के नाम से मनाते हैं। क्यों? ओ सॉरी, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के नाम से मनाया जाता है क्योंकि वो हमारे स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री बने थे, ठीक है, इसलिए उनके जन्मदिन को हम लोग राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के नाम से मनाते हैं। चलिए तो आज की worksheet को यहीं खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतने। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.